हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आंचल अग्रवाल आप सभी का स्वागत करती हूं हमारे online channel AjaySahuOnlineClasses में, जिसमें हमारा आज का जो टॉपिक है वो शास्त्रीय संगीत है। इससे पहले हम लोगों ने ArtAndCulture के बहुत सारे टॉपिक्स को कवर कर लिया है, जिसमें हम लोगों ने बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर्स को कंप्लीट किया है और अभी हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं भारतीय संगीत को। भारतीय संगीत क्योंकि एक लेंदी टॉपिक है तो इसके टोटल तीन क्लासेस हैं, जिसमें से जो पहला क्लास है वो कल हो चुका है और आज हमको कंप्लीट करना है शास्त्रीय संगीत और उसके बाद हम लोग कंप्लीट करेंगे लोक संगीत। तो चलिए अब शुरू करते हैं। क्लास को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि आप हमारे channel AjaySahuOnlineClasses को फॉलो कर सकते हैं यूट्यूब पे, फेसबुक पे, टेलीग्राम पे और इंस्टा मोजो में आप हमारे नोट्स को जो है वो ख़रीद सकते हैं। तो जाइए और चेक कीजिए वहाँ पे। चलिए अब अपनी क्लास को हम शुरू करते हैं। भारतीय संगीत, भारतीय शास्त्रीय संगीत की दो अलग-अलग शैलियों का विकास हुआ है। देखो, इस नोट्स को पढ़ने से पहले मैं आप लोगों को इन जनरल बताती हूँ। जो भारत में शास्त्रीय संगीत होता है और लोक नृत्य होता, लोक संगीत होता है। देखो, शास्त्रीय संगीत वो संगीत होता है जिसको गवर्नमेंट की तरफ से एज अ क्लासिकल म्यूजिक जो है मान्यता मिली होती है, और जो लोक संगीत होता है वो अलग-अलग जगह के लोग, अलग-अलग रीजन के लोग अपने-अपने हिसाब से अपने जो गीत का विकास करते हैं उसको बोला जाता है लोक संगीत। तो भारत संस्कृति में जो आपका क्लासिकल सॉन्ग है या फिर क्लासिकल म्यूजिक है या फिर आपका शास्त्रीय संगीत है वो टोटल दो प्रकार के हैं। एक तो होता है हिंदुस्तानी संगीत और दूसरा है कर्नाटक संगीत। ठीक है, तो जो हिंदुस्तानी संगीत है वो नॉर्थ इंडिया से रिलेटेड है और जो कर्नाटक संगीत है वो साउथ इंडिया से रिलेटेड है। ठीक है, तो देखो, भारतीय शास्त्रीय संगीत की दो अलग-अलग शैलियों का विकास हुआ है, हिंदुस्तानी संगीत और कर्नाटक संगीत। जो हिंदुस्तानी संगीत है उसका अभ्यास उत्तरी भागों में किया जाता है और जो आपका कर्नाटक संगीत है उसका अभ्यास दक्षिण भागों में किया जाता है। अब हम पहले देखेंगे हिंदुस्तानी संगीत। हालांकि दोनों प्रकार के संगीत की ऐतिहासिक जड़ें भारत के नाट्य शास्त्र में पाई जाती हैं। जो भरत का नाट्य शास्त्र था, हमने इसके पहले वाले लेसन में देखा था ना, तो दोनों का हमको रूट्स जो है वो नाट्य शास्त्र में मिलता है। लेकिन चौदहवीं सदी में विलगाव हो गया, मतलब ये दोनों अलग-अलग हो गए। संगीत की हिंदुस्तानी शाखा संगीत संरचना और उसमें तत्कालिकता की संभावनाओं पर अधिक केंद्रित होती है। हिंदुस्तानी शाखा में शुद्ध स्वर, सप्तक या प्राकृतिक स्वरों के सप्तक के पैमाने को अपनाया गया। ध्रुपद, धमर, होली, ख्याल, टप्पा, चतुरंग, रस सागर, तराना, सरगत और ठुमरी जैसे हिंदुस्तानी संगीत में गायक की दस मुख्य शैलियां हैं। तो उसमें से कुछ शैलियां इस प्रकार है। देखो, आपका संगीत में जो हिंदुस्तानी संगीत में जो इम्पोर्टेंट दस शैली है वो ये सब है। अगर आप लोग का क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन सी शैली हिंदुस्तानी संगीत से जुड़ी है, कौन सा कर्नाटक से, तो उसके लिए ये इम्पोर्टेंट है। ध्रुपद, धमर, होरी, ख्याल, टप्पा, चतुरंग, रस सागर, तराना, सरगत और ठुमरी। ठीक है, अब आगे देखो, अब आप लोग अलग अलग से देखोगे। ध्रुपद यह हिंदुस्तानी संग, शास्त्रीय संगीत के सबसे पुराने और भव्य रूपों में से एक है। यह कहा जाता है कि ध्रुपद अपनी जड़ों के लिए प्रबंध और ध्रुपवाद जैसे पुराने रूपों का रीडिंग है। यह नाम ध्रुव और पद दोनों शब्दों से निकला है, जो कविता के छंद रूप तथा उसके गाने की शैली दोनों के प्रदर्शित करता है। अकबर ने स्वामी स्वामी हरिदास और तानसेन जैसे संगीताचार्यों को नियोजित और संरक्षण दिया था। तानसेन को मुगल दरबार के नौ रत्नों में से एक माना जाता था। तो देखो ध्रुपद का रिलेशन है तानसेन से। यह भी अनुमान लगाया जाता है कि बैजू बावरा अकबर के दरबार में गाया करते थे। हमें ग्वालियर में स्थित राजा मान सिंह तोमर के दरबार में ध्रुपद में प्रवीणता प्राप्त करने वाले गायकों का साक्ष्य मिलता है। यह मध्यकाल में गायन की प्रमुख विधा बन गई, परंतु अठारहवीं शताब्दी में यह हास्य की स्थिति में पहुंच गई। तो देखो आप लोगों को ध्रुपद से रिलेटेड इतिहास पता चला कि तानसेन, राजा मान सिंह के तोमर जी के दरबार में आप लोगों को इसके साक्ष्य मिलते हैं और जो स्वामी हरिदास थे वो इससे रिलेटेड थे, ये आप लोग को पता चलता है। ध्रुपद एक काव्यात्मक रूप है जिसमें राग को सटीक तथा वृक्षित शैली में प्रस्तुत किया गया है। ध्रुपद में संस्कृत अक्षरों का उपयोग किया जाता है, इंपॉर्टेंट है, और इसका उद्गम मंदिरों से हुआ है। ध्रुपद रचनाओं में सामान्यतः चार से पांच पद होते हैं और जोड़े में गाए जाते हैं। सामान्यतः दो पुरुष गायक ध्रुपद शैली का प्रदर्शन करते हैं। तानपुरा और पखावज सामान्यतः इसकी संगत करते हैं। जो इसमें वाद्य यंत्र होते हैं वो तानपुरा और पखावज होता है। वाणी या बाणी के आधार पर ध्रुपद गायन को आगे और चार रूपों में विभाजित किया जा सकता है। मतलब देखो ध्रुपद के भी अब टोटल चार आपको अलग अलग घराने मिलेंगे। घराना का मतलब होता है अलग अलग फैमिली या अलग अलग ग्रुप ऑफ शिष्य गुरु लोग जो प्रैक्टिस करते हैं वो। डागरी घराना, इस शैली में आलाप पर बहुत बल दिया जाता है। डागर परिवार डागर वाणी में गाता है। कई पीढ़ियों से उनके परिवार के लोगों ने जोड़ों में प्रशिक्षित और प्रदर्शन किया है। डागर जो है वो मुसलमान हैं, लेकिन सामान्यतः हिंदू देवी देवताओं के पाठ को गाते हैं। उदाहरण के लिए जयपुर के गुंदेजा भाई। ठीक है, तो ये देखो आप लोग को आ सकता है कि ये घराना किससे रिलेटेड है, इसके बारे में लिखिए, ध्रुपद के बारे में लिखिए, तो वहाँ पे ये सब इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। उसके बाद आता है दरभंगा घराना। इस घराने में ध्रुपद खंडार वाणी और गोहर वाणी में गाते हैं। तो देखो इससे पहले वाले में कौन सी वाणी थी और यहाँ पे कौन सी है, खंडार और गोहर वाणी। वे रागालाप पर बल देते हैं और साथ ही तत्कालिक आलाप पर गीतों की रचना करते हैं। उन्होंने विभिन्न प्रकार की लयकारी का समावेश करके इसमें सुधार किया है। इस शैली का प्रतिनिधि मलिक परिवार है, मलिक परिवार है। वर्तमान में गायन करने वाले सदस्यों में रामचतुर मलिक, प्रेम कुमार मलिक और सियाराम तिवारी सम्मिलित हैं। अब आता है आपका बेतिया घराना। यह घराना केवल परिवार के भीतर प्रशिक्षित लोगों को ज्ञात कुछ अनोखी तकनीकी वाली नौहर और खंडारवाणी शैलियों का प्रदर्शन करता है। इस प्रणाली का प्रतिपादन प्रसिद्ध मिश्र परिवार ने किया है। आप लोग को देखना है कि कौन से घराने से कौन सा परिवार रिलेटेड है, वो लोग कौन सा वाद्य यंत्र यूज करते हैं और कौन सी भाषा यूज करते हैं। नियमित रूप से प्रदर्शन करने वाले सदस्य जो है वो है इंद्र किशोर मिश्रा हैं। इसके अतिरिक्त बेतिया और दरभंगा शैलियों में प्रचलित ध्रुपद का रूप हवेली शैली के रूप में जाना जाता है। अब आता है आपका तन तलवंडी घराना। यहाँ खंडरवाणी गाई जाती है। चूंकि यह परिवार पाकिस्तान में स्थित है इसलिए इसे भारतीय संगीत व्यवस्था के भीतर रखना कठिन हो गया। ये जो तलवंडी घराना है वो पाकिस्तान में रहती है। अब आता है ध्रुपद के बाद ख्याल। ख्याल शब्द फारसी से लिया गया है और इसका अर्थ है विचार या कल्पना करना। इस शैली में के उद्भव का श्रेय अमीर खुसरो को जाता है, इंपॉर्टेंट है। यह रूप कलाकारों के बीच काफ़ी लोकप्रिय है क्योंकि यह तत्कालिता के लिए अधिक से अधिक अवसर प्रदान करता है। ख्याल दो से लेकर आठ पंक्तियों वाले लघु गीतों के रंग पलट पर आधारित है। सामान्यतः ख्याल रचना को बंदिश के रूप में भी जाना जाता है। पंद्रहवीं शताब्दी में सुल्तान मोहम्मद शर्की ख्याल के सबसे बड़े संरक्षक थे। ख्याल के सबसे अनूठी विशेषताओं में से एक यह है कि ख्याल रचना में तान का प्रयोग होता है। इसी कारणवश ध्रुपद की तुलना में ख्याल संगीत में आलाप को कम स्थान दिया जाता है और इसमें दो गीतों का उपयोग किया जाता है। एक तो आपका बड़ा ख्याल और एक छोटा ख्याल। बड़ा ख्याल को धीमी गति से गाया जाता है, छोटा ख्याल को तेज गति से गाया जाता है। अब पाठ और राग में निरंतरता बनाए रखने के लिए अधिकांश स्थितियों में प्रत्येक गायक अलग-अलग ढंग से बंदिश प्रस्तुत करते हैं। अब देखो, ख्याल के अंदर जो इम्पोर्टेंट घराना है ये इम्पोर्टेंट है। ख्याल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके अंदर के घराने बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, आप लोग कहीं पे भी पढ़ोगे ना तो आप लोगों को सारे दस टाइप के अलग-अलग घराने शायद ही पढ़ने को मिले, क्योंकि ये थोड़ा डिटेल में चला जाता है। लेकिन अगर कहीं पे भी ये क्वेश्चन आएगा तो अगर आप लोगों को ये चीज़ पता है तो जिसको नहीं पता है उसके ऊपर आप लोगों को एज मिलेगा ही मिलेगा। तो इन सारी चीज़ों से आप बोर मत हो। एक छोटे से पेपर में आप लोग लिख लो कि ध्रुपद से कौन-कौन से जो घराने हैं वो रिलेटेड है, ख्याल से कौन-कौन से घराने रिलेटेड हैं, वो लोग कौन सा लैंग्वेज यूज़ करते हैं, उनसे जुड़ा हुआ परिवार कौन सा है। आप लोग इतना इन्फॉर्मेशन भी अगर अपने पास रखोगे तो आप लोगों के कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए इनफ होगा। और अगर आप लोग को मेंस में इसका आंसर लिखना है तो इसके लिए पूरा नोट्स जो है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
ग्वालियर घराना यह सबसे पुराने और सबसे विस्तृत विस्तृत ख्याल घरानों में से एक है। यह बहुत कठोर नियमों का पालन करता है क्योंकि यहाँ राग माधुर्य और लय पर समान बल दिया जाता है। हालांकि इसका गायन बहुत जटिल है, फिर भी यह सरल रागों के प्रदर्शन करने के लिए वीरता देता है। यह घराने के सबसे अधिक लोकप्रिय प्रदर्शनकर्ता नाथू खान और विष्णु पुलस्कर हैं। इसके बाद आता है किराना घराना। इस घराने का नामकरण राजस्थान में किरा, किराना गांव में हुआ है। नायक गोपाल ने इसकी स्थापना की थी, लेकिन 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में इसे लोकप्रिय बनाने का वास्तविक श्रेय अब्दुल करीम खान और अब्दुल वाहिद खान को जाता है। किराना घराना धीमी गति वाले रागों पर अपनी प्रवीणता के लिए सुविदित है। ये रचना की मधुरता और गीत में पाठ के उच्चारण की स्पष्टता पर बहुत अधिक बल देते हैं। ये पारंपरिक रागों और सरगम के उपयोग को वरीयता देते हैं। इस शैली में महान गायकों की लंबी कतार है, लेकिन सबसे प्रसिद्ध जो हैं वो भीमसेन जोशी और गंगूबाई हंगल है। तो आप लोग को इन सारे घराने के जो इम्पोर्टेंट सिंगर्स हैं उनका नाम याद होना चाहिए। अब आता है आपका आगरा घराना। इतिहासकारों का तर्क है कि खुदा बख्श ने 19वीं सदी में घराने की स्थापना की थी, मतलब आगरा घराने की, परंतु संगीतविदों का तर्क है कि इसके संस्थापक जो है वो हाजी सुजान खान थे। फैयाज खान ने नवीन और गीतात्मक स्पर्श देकर इस घराने को पुनर्जीवित किया। तब से इनका नाम रंगीला घराना पड़ चुका है। किस घराने को आप रंगीले घराने के नाम से जानते हो? तो इसका आंसर होगा आपका आगरा घराना। ठीक है, इसके जो प्रतिपादन करना प्रमुख है वो है सी आर व्यास और विजय किचलू जी। ठीक है, अब आता है आपका पटियाला घराना। बड़े फतेह अली खान और अली बख्श खान 19वीं शताब्दी में उन्होंने इस घराने का शुभारंभ किया था। इसे पंजाब में पटियाला के महाराजा द्वारा प्रारंभिक प्रयोजन प्राप्त हुआ। शीघ्र ही उन्होंने गजल, ठुमरी और ख्याल के लिए भी प्रतिष्ठा प्राप्त कर ली। वे बृहत्तर लय के उपयोग पर बल देते थे। ठीक है, चूंकि उनकी रचनाओं में भावनाओं पर बल होता था और अतः उनका रुझान अपने संगीत में अलंकरण या अलंकारों में उपयोग पर होता था। वे जटिल तानों पर बल देते थे। इस घराने के सबसे प्रसिद्ध संगीतकार जो थे वो गुलाम अली खान साहब थे। वे भारत के बड़े हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीतकार में से एक थे। ठीक है, अब आते हैं हम लोग भिंडी बाजार घराना। छज्जू खान, निजर खान और खादिम हुसैन ने इसकी स्थापना की थी। उन्होंने लंबे अवधि तक अपनी सांस नियंत्रित करने में प्रशिक्षित गायकों के रूप में लोकप्रियता और प्रसिद्धि प्राप्त की थी। इस तकनीक का उपयोग करते हुए ये कलाकार एक ही सांस में लंबे लंबे अंतरे गा सकते हैं।
ठीक है, इसके अतिरिक्त ये इसलिए भी अद्वितीय हैं क्योंकि ये कुछ कर्नाटक रागों का भी उपयोग करते हैं। भिंडी बाजार घराना जो है वो कुछ कर्नाटक रागों का भी प्रयोग करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अब आता है आपका ठुमरी, ये थर्ड टाइप है। यह मिश्रित रागों पर आधारित है और इसे सामान्यतः अर्धशास्त्रीय भारतीय संगीत माना जाता है। रचना प्रकृति में प्रेम और भक्ति रस का भाव है। यह भक्ति आंदोलन से इतनी प्रेरित है कि पाठ सामान्यतः कृष्ण के प्रति गोपियों के प्रेम को दर्शाता है। रचना की भाषा सामान्यतः हिंदी या अवधी या ब्रज भाषा होती है। ठीक है, अब जो इसकी रचनाएं हैं सामान्यतः महिलाओं की आवाज़ में गाई जाती है। यह अन्य रूपों की तुलना में अलग है क्योंकि ठुमरी में निहित कामुकता है। यह प्रदर्शन के दौरान गायक को सुधार करने के लिए अवसर प्रदान करती है और इसीलिए राग के साथ इसके पास अधिक से अधिक लचीलापन होता है। दादरा, होरी, कजरी, सावन, झूला और चौथी जैसे हल्के फुल्के रूपों के लिए भी ठुमरी नाम का प्रयोग किया जाता है। मुख्य रूप से ठुमरी दो प्रकार के हैं, पूर्वी ठुमरी और पंजाबी ठुमरी। जो पूर्वी ठुमरी है उसको धीमी गति से गाया जाता है और जो पंजाबी ठुमरी है उसको तेज व जीवंत तरीके से, मतलब एकदम लाइवली फॉर्म में गाया जाता है। ठुमरी के मुख्य घराने बनारस और लखनऊ में स्थित हैं और ठुमरी गायन के लिए सबसे कलातीत आवाज़ बेगम अख्तर की है, जो गायन में अपनी कर्कश आवाज़ और असीम तान के लिए विख्यात है। अब आता है आपका टप्पा शैली। इस शैली में लय बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है क्योंकि रचना तीव्र, सूक्ष्म और जटिल होती है। इसका उद्भव उत्तर पश्चिमी भारत के तट सवारों के लोकगीतों से हुआ था, लेकिन सम्राट मोहम्मद शाह के मुगल दरबार में लाए जाने पर अर्धशास्त्रीय स्वरीय विशेषता के रूप में मान्यता प्राप्त हुई। इसमें मुहावरों का बहुत तीव्र और बड़ा घुमावदार उपयोग होता है। टप्पा न केवल अविभा, अविभा, अभिजात वर्ग बल्कि विनम्र वाद्य यंत्र वाले वर्गों की पसंद की शैली भी होती है। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तथा 20वीं सदी के प्रारंभ में बैठकी शैली का विकास हुआ, जो कि जमींदारी वर्ग की बैठक खानों जैसे बैठक सभा, खाना हाल और जलसा घरों में विकसित हुई। आज यह शैली प्राय विलुप्त हो रही है तथा इसका अनुसरण करने वाले बेहद कम हैं। इस शैली के कुछ प्रतिपादक मियाँ सऊदी ग्वालियर के पंडित लक्ष्मण राव और सन्नो खुराना है। अब आता है आपका तराना शैली। इस शैली में लय बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसकी संरचना लघु एवं कई बार दोहराए जाने वाले रागों में से निर्मित होती है। इसमें उच्च स्वर वाले विषम राग का प्रयोग होता है और जिसे मुख्य राग पर लौटने के पहले एक बार प्रारंभ किया जाता है। इससे जो इम्पोर्टेंट आप इसके जो गायक हैं वो हैं मेवाती घराने के पंडित रतन मोहन शर्मा। 2011 में हैदराबाद में पंडित मोतीराम संगीत समारोह में श्रोताओं ने उन्हें तराना के बादशाह, that is तराना के राजा की पदवी दी थी। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आता है धमर होरी शैली। ये जो है ध्रुपद ताल के अलावा यह शैली ध्रुपद के काफ़ी समान है। यह बहुत ही संगठित शैली है और इसमें चौदह तालों का चक्र होता है, जिनका अनियमित रूप से उपयोग किया जाता है। रचनाएं प्रकृति में सामान्यतः भक्तिपरक होती हैं और भगवान कृष्ण से संबंधित होती हैं। अब आता है गजल। यह एक काव्यात्मक रूप है और इसे एक ही बहर या मीटर साझा करने वाली प्रत्येक पंक्ति के साथ तुकबंदी वाले दोहे और पद्य होते हैं, जिसको आपको गजल बोलते हैं। गजल के सामान्यतः बारह असार या दोहे होते हैं और उससे अधिक नहीं होते। ठीक है, गजल का जो एकमात्र ही विषय होता है वो होता है प्रेम, विशेषतः बिना शर्त के सर्वोच्च प्रेम। भारतीय उपमहाद्वीप के गजलों पर इस इस्लामी रहस्यवाद का प्रभाव है। अब आता है आपका कर्नाटक संगीत। कर्नाटक शाखा उस संगीत का सृजन करती है जिसे पारंपरिक सप्तक में बनाया जाता है। संगीत कृति आधारित होता है और साहित्य या संगात्मक खंड के गीत के गुणवत्ता पर अधिक बल देता है। दोस्तों ये जो है ना, इसके आप लोगों को मेनली एक घराना वराना का नाम ही याद करना ज़रूरी है और कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है, क्योंकि ये टॉपिक ऐसा है क्योंकि इसमें आप लोग जितना सुनोगे आप लोग और कंफ्यूज हो गए, क्योंकि हम लोग प्रोफेशनली म्यूज़िक सुनते सीखते नहीं हैं। तो आप लोग को इस टॉपिक में एकदम से पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को इस टॉपिक से जो चीज़ें उठानी है वो है कौन कौन से संगीत, मतलब जैसे आपका हिंदुस्तानी संगीत है उसमें टोटल दस टाइप थे, तो वो दस टाइप क्या है, उसके इंपॉर्टेंट घराने क्या हैं, कर्नाटक शैली से क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को बस ये चीज़ें ग्रैब करनी है, कौन उसके जो इंपॉर्टेंट सिंगर्स हैं वो ग्रैब करना है। आप लोगों को एकदम से बिना पैनिक हुए इस टॉपिक को पढ़ना है। अब आता है आपका पल्लवी, अनुपल्लवी, वर्णम, ये सारी जो चीज़ें हैं वो जो है कर्नाटक संगीत का पार्ट है। रचना की पहली या दूसरी जो पंक्तियाँ होती हैं उसको पल्लवी बोलते हैं। ठीक है, पल्लवी के बाद जो पंक्तियाँ होती है उसे अनुपल्लवी बोलते हैं। और ठीक है, और वर्णम वो होता है जिसे गायन के प्रारंभ में गाया जाता है। इससे श्रोताओं को गायन के राग का पता चलता है और यह दो भागों में बना होता है, पूर्वांग या प्रथम अध्वांश और उत्तरांग। ठीक है, उसके बाद इसका पार्ट होता है रागमालिका। यह जो होता है ये पल्लवी का समापन भाग होता है। ठीक है, उसके बाद अब आता है आप लोगों का हिंदुस्तानी संगीत और कर्नाटक संगीत में डिफरेंस। प्रभाव, हिंदुस्तानी संगीत में आप लोगों को अरबी, फारसी और अफगान का प्रभाव मिलेगा। कर्नाटक संगीत पूरा स्वदेशी है। स्वतंत्रता या फिर इसमें फ्रीडम, तत्कालिकता के लिए कलाकारों के पास अवसर है, इसीलिए विभिन्नता के अवसर हैं। यहाँ पे तत्कालिकता का कोई अवसर नहीं है, स्वतंत्रता नहीं है, मतलब आप एट द मोमेंट कोई चेंजेस नहीं ला सकते ताल राग इन सब में। इसकी उपशैलियाँ जो है उनको घरानों का बोला जाता है और इसमें गायन की केवल एक विशेष निर्धारित शैली है, इसकी कोई उपशैली घराना कुछ नहीं है। इसके लिए वाद्य यंत्रों की जो आवश्यकता, कंठ संगीत की भांति वाद्य यंत्रों की जो है वो ज़रूरत होती है। और कर्नाटक में जो है कंठ संगीत पर ज़्यादा बल दिया जाता है। अब राग, इसमें टोटल छः प्रमुख राग होते हैं और कर्नाटक संगीत में बहत्तर राग होते हैं। जो हिंदुस्तानी संगीत होता है वो समय का पालन करता है, लेकिन जो कर्नाटक संगीत होता है वो समय का पालन नहीं करता। इसमें जो इम्पोर्टेंट वाद्य यंत्र होते हैं वो है तबला, सारंगी, सितार और संतूर। और इसमें है वीणा, मृदगम और मेंडोलिन। ये जो है उत्तर भारत में गाया जाता है और ये दक्षिण भारत में गाया जाता है, ये तो हमको पता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो हम लोगों का इम्पोर्टेंट था, ये जो डिफ्रेंसिएशन था वो इम्पोर्टेंट था, सारे घराने इम्पोर्टेंट थे और सबका जो थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेनेशन है, इंपॉर्टेंट सिंगर्स हैं, वो इम्पोर्टेंट था। तो इसके साथ हम लोगों का शास्त्रीय संगीत कंप्लीट होता है। इसके आगे अब हम लोग लोक संगीत देखेंगे जो मैं आप लोगों को कल बताने वाली हूँ। तब तक के लिए stay happy, stay revising and stay motivated. Thank you. यहाँ पे ये सॉरी यहाँ पे ये आंचल होगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा ये लेसन कंप्लीट होता है। Thank you.